वेलकम चू आकरत इंडिया एव्रिवन यह जो सीरीज है यह आपके लिए बहुत ही जादा इंट्रस्टिंग होने वाली है क्योंकि इस सीरीज में आप बोल सकते हैं कि आप कर लेंगे अपना मास्टर्स और बैचलर्स इंडान्स और या फिर कोई भी ऐसा performing arts like music, like theater या फिर और भी बहुत-बहुत अलग-अलग किसम के performing arts है जिसके बारे में हम इन सारी सीरीज में बात करने वाले हैं कलापीट एक बहुत ही amazing concept है क्योंकि यह online और offline mode पे और practical और theory mode पे आपको हर वो चीज की information देगा जो आपको as an artist सीखने की बहुत जादा जरूरत है आज हम सबको sum up करेंगे और हम start करेंगे एक ऐसे बहुत important topic से जिस topic के बारे में आपने जरूर सुना होगा पर being artist हम शायद westernized culture के उपर इतने जादा focus नहीं कि कही न कहीं हम वो classical background को बूल जा रहे है बाट यहां मैं classical dance forms की बात नहीं कर रहा हूँ मैं बात कर रहा हूँ नाटे शास्तर के बारे में आपने बहुत किसम के शास्तर पढ़े है बाट यह एक ऐसा शास्तर है जो आपको being artist पढ़ना बहुत जरूरी है यह सबसे जादा oldest text है जो अभी भी मौझूद है और इसको लिखा है great Indian dramatist ने ancient times में इसको कहा जाता है poetic of Indian drama also इन सारी बातों को करने के बाद आप हम finally आ जाते हैं इसके origin में जिसको जानना बहुत जरूरी है कि नाटे शास्तर का origin हुआ कैसे इसके बारे में कोई बहुत जादा information तो ना google पे ना किसी भी ऐसे sources में अभी तक कहीं पर भी लिखी गई है मगर इसके पीछे एक बहुत ही प्रचलित कहानी मौझूद है जिसको मैं आप सब के साथ share करना चाता हूँ और वो बहुत ही जादा interesting दिये एक बार क्या होता है कि बहुत सारे देव मिलकर भ्रम्मा के पास जाते हैं भ्रम्मा जिनको मैं आज यहां mention करूँगा as a god भ्रम्मा के पास जाते हैं और उनसे एक बात करते हैं कि वो कुछ ऐसा create करें जिससे उनकी life में सारी चीज़ों की problem solve हो जाए at the same time वो ये कोशिश करना चाहते थे सारे देव मिलकर कि कुछ ऐसा बन जाए जिनको वो अलग-अलग rituals में अलग-अलग जगाओ पर या फिर कुछ ऐसी तरीके की चीज़े create करना चाहते थे वो भ्रम्मा के थुरू जहां पर उनको अपनी हर एक questions का answer मिल जाए और ये सारी बातों को लेकर वो पहुँचे ब्रम्मा के पास जहां पर उन्होंने चार वेदों से सारी चीज़ों को निकाल कर जुस भी वेद की चीज़ उनको बहुत जाद अच्छे लगी उस वेद से वो पर्टिकुलर चीज़ को निकाल कर बनाया पाच्छवा वेदों अब उन चार वेदों से भ्रम्मा ने क्या निकाला उसके बारे में जानने थे तो सबसे पहले जो उन्होंने निकाला वो था रीडिंग फ्रॉम रिगवेदा इसके बाद हमें बहुत ही important इंसान के बारे में बात कर लेते हैं जिनको कहा जाता है कि उन्होंने नाटे शास्त्र को लिखा था हम बात करेंगे भरत मुनी की कहा जाता है कि जब इस form को create कर लिया गया तो भ्रम्मा ने भरत मुनी को एक छोटा सा concept दिया उन्होंने कहा कि तुम पूरे world में यानि कि अगर मैं simple language में बूलू तो तुम पूरे world में घूमोगे और इस particular art को फैलाओगे अब यहाँ पर एक बहुत ही general सी बात कर लेते हैं अगर मैं आपको कोई भी काम देता हूँ और बुलता हूँ इस काम को हर जगे जाकर करना है या हर जगे जाकर फैलाना है तो आप उससे एक simple सा question पूछेंगे कि इसको करने से होगा क्या ऐसा ही कुछ भरतमुनी ने पूछा भ्रमा से कि इसको करने से होगा क्या और भ्रमा ने जो answer दिया मेरी खाल से वो हर एक artist को सुनना बहुत जादा जरूरी है उन्होंने कहा कि ये जो हमारा नाटे शास्तर है वो सरिफ dance, music, theater या इनके बारे में या फिर टर कोई dialogue में इन सब के बारे में ही सब कुछ नहीं है बेसिकली ये शमता रखता है एक complete artist को create करने के लिए एक ऐसी power जो उस जमाने में बहुत ही बड़ी और बहुत ही different मानी जाती थी तो जिस तरीके से उस समय की बात करें और हर इंसान के पास कोई न कोई विद्या हुआ करती थी ये एक ऐसी विद्या थी कि अगर कोई नाटे शास्तर पढ़ लेगा या फिर उसको अच्छे से सीख लेगा या उसको practice में लेके आ जाएगा तो वो एक complete artist बन जाता है और अगर हम artist की बात करें तो वो आज के artist की तरह नहीं, वो उस जमाने के artist जिनके पास power हुआ करती थी बहुत सारी चीजों को बदल देने की, अपनी nature को around, surround को बदल देने का, उनके पास power हुआ करती थी, अपने surroundings को खुशाली में बदल देने का, उनके पास power हुआ करती थ कि वो अपनी आर्ट के थुरू किसी चीज़ को दबस्त या खतम कर सकते थे तो उस किसम की और उस लेवल की में बात कर रहा हूँ मेरी ये सारी बाते सुनने में आपको बहुत ही जादा हाइपोटेटिकल लगरी होंगी और इसकी authorship के बारे में कहा जाता है मतब basically कुछ historians कहते हैं कि ये किसी एक ही इंसान ने बनाया है और कुछ कहते हैं कि नहीं ये एक इंसान का काम होई नहीं सकता क्योंकि इसमें इतनी जादा information और इतनी जादा चीज़ें मौझूद हैं कि वो एक human body के लिए करना impossible है वहीं पर एक बहुत ही popular historian कपिल वतसायन कहते हैं कि ये सिर्फ एक ही इंसान की लिखी हुई है और इसके पीछे जो reason वो देते हैं वो कहते हैं unity of text अब कुछ लोगों को जुनको unity of text नहीं समझ में आया है मैं समझा देता हूँ बेसिकली जो first chapter है जो उसके बाद का chapter है उसके बाद का chapter है और जितने भी chapters इस पूरे गरंथ में मौझूद है वो सब chapters में कोई न कोई incidence या कोई न कोई text का uniformity दिख रहा है यानि कि first chapter से कुछ third chapter की बाते link होती है second से कुछ fourth की होती है, fourth से कुछ eighth की होती है इस तरीके से कही न कही सब में पूरा unity of text है और इस basis पे वो ये कहते है कि ऐसा सिर्फ एक ही person कर सकता है अगर वो एक person उस पूरी चीज को लिख रहा है तो जहां तक बात ये काफी हद तक सही है मगर historians के different perceptions हैं और हम exactly कोई एक conclusion पे नहीं जा सकते दूसरी जो confusion है वो ये है कि क्या सच में भरत मुनी नहीं नाटे शास्तर को लिखा है क्योंकि अगर हम इस पूरे text को पढ़ें तो उसमें end में एक word है Since he alone is the leader of the performance, taking on many roles, he is called भरता और कुछ historians कहते हैं कि भरता एक बहुत ही जादा generic term हो सकता है जिसको हम समझ लेते हैं कुछ इस तरह भा से हो गया भावा, रा से हो गया रागा, ता से हो गया ताला और कहा जाता है कि नाटे शास्तर इन सब चीजों पे ही based है तो हो सकता है कि इन सब चीजों के base को निकाल कर एक term को भरता बना दिया हो और उस वज़े से लोगों ने कहा कि ये भरत मुनी ने पूरी नाटे शास्तर लिखी है तो ये बहुत साथा confusion है और इसके बारे में exact information मौझूद नहीं है बट हम सारे scriptures को पढ़के और सारी information को gather करके सिर्फ कुछ-कुछ bits में इसको समझ सकते हैं और जो doubt number 3 है उसमें कहा जाता है अब इसके ऊपर कोई बहुत बड़ी टिपनी नहीं कर सकते पर ऐसा कहा जाता है कि रामायन से भी पहले लिखा गया है ये शास्तर तरीके से क्योंकि जो वालमिकी की रामायन है और उसमें जो music का connection दिया गया है वो बहुत जादा interrelate करता है on the instructions given by भरतमुनी तो इस base पर ऐसा कहा जाता है कि जो रामायन में use हुई music terminologies है वो भरतमुनी के instructions पर बहुत जादा based है और इस base पर उसको रामायन से थोड़ा और पुराना माना जाता है और यह believe करा जाता है कि यह 200 BCE से 200 CE के बीच में लिखी गई है और इसके साथ हम बहुत जाते हैं अपने चौथे point पर जो है about title and settings यह पूरी जो नाट्य शास्त्र है उसको लिखा गया है संस्कृत में जिसमें है 6000 सूत्रस जो verse में और stanza में organized है करीबन 35 से 36 chapters में और एक और ही बहुत simple सी चीज है जिसको हम इसी points के साथ समझ लेते हैं जिसमें नाट्य शास्त्र में जो नाट्य टक word आता है वो कही न कहीं denote करता है theta को but at the same time जो nut word है नाट्य का nut word है उसको consider करा जा सकता है as dance also क्योंकि nut का मतलब dance भी होता है इसके साथ हम पहुच जाते हैं सबसे creative part इस पूरे वीडियो के जैसे की एक simple सी बात है अभी हम बात करेंगे जिस बारे में वो बहुत जादे interesting होने वाला है क्योंकि हम जानने वाले हैं कि नाट्य शास्त्र exactly जो बना तो वहाँ पर क्या-क्या incidence पर और इस वीडियो में हम यहां तक ही रखेंगे और next वीडियो में हम इसके आगे भी बढ़ेंगे और उससे पहले मैं आप से बात करना चाता हूँ कि नाट्य शास्त्र exactly अगर सही तरीके से समझा जाये तो है क्या तो यह एक ऐसी heritage है एक ऐसी rich heritage है जो generations by generation verbally एक दूसरत को बताई गली है अब इसमें एक simple सी चीज समझ लेते हैं कि जब generation by generation चीजे बताई जाती है तो उसमें कुछ चीजे add हो जाती है कुछ चीजे कम हो जाती है और बहुत सारी चीजे up and down हो जाती है बट मैं सारे artists एक question पूछना चाहता हूँ कि ये एक लौता ऐसा शास्तर है जो शायद कला के बारे में धंग से है और या फिर पूरा properly dedicated है तो क्या हम लोगों को इस particular चीज में या फिर जो भी higher authorities हैं उसको particularly इस चीज में research नहीं करना चाहिए और अगर research नहीं करना चाहिए तो क्या हमारी responsibility नहीं बनती कि जितनी भी information available है at least वो तो हम grab कर ही लिए अगर आपको लगती है ये बात बिल्कुल सही तो नीचे comments में जरूर येस लिखना या फिर अपना जो भी feedback है वो जरूर लिखना इसके साथ हम story में आगे बढ़ते है तो बात कुछ उतनी पुरानी है कि वहाँ पर कुछ मुनी और कुछ मुनी भी नहीं मैं exact numbers बताऊंगा पांच मुनी एक बार जाते हैं भरत मुनी के पास और वहाँ से जाके वो उनसे ऐसे पांच questions पूछते हैं जब वो अपनी विद्या को अपने नाट्य शास्त्र को लोगों को बताने में लगे थे उस समय पर तो वो पांच questions थम जान लेते हैं पहला question था कि नाट्य शास्त्र बना कैसे ये किसके लिए बना तीसरा question था इसके parts क्या-क्या है चौथा question इसकी सीमा क्या है उस समय पर जो भी बोली बोली जाती थी उन सब के वे में हुई होगी भरत मुनी ने जो answers इसके बारे में दिये वो sequence में नहीं है बट नाट्य शास्तर के अलग-अलग chapters में हमको इन सब के questions सीखने को मिलते हैं तो हम वो सारी बाते जान लेते हैं कि भरत मुनी ने इसके answers में अलग-अलग chapters में क्या दिया बट मैं आपको एक छोटी सी summary में सब कुछ बता दूँ तो भरत मुनी सबसे पहली जो बात उन लोगों से कहते हैं वो है कि यह जो नाट्य शास्त्र है उनको भ्रम्मा ने दिया है और उनको एक काम सौपा गया है कि वो जगा-जगा घूम कर इस विद्या को लोगों में फैलाएं इन फैक उन्होंने ये भी बताया है कि सिर्फ वो ही नहीं उनके आने वाले descendants उनके आने वाले जो भी लोग है जो उनसे सीखेंगे जो उनके students है वो सब इस बात को आगे-आगे इस विद्या को अपने-पने लोगों में फैलाते जाएंगे इसके साथ भरतमुनी बताते है कुछ बहुत ही amazing characteristics of नाट्य शास्त्र जिसमें सबसे पहली है उन्होंने कहा ये बहुत ही sacred material है और जिसको बनाया गया है और इसको perform करने के लिए आपको दिल, दिमाग से बहुत ही जादा sacred होने की जरूरत है दूसरा उन्होंने बताया कि इसको वो ही इंसान सीख सकता है जो संस्कृत थेटर को बहुत अच्छे तरीके से समझ सकता है तीसरा एक ऐसा point है जो बहुत ही controversial point है मेरे point of view से बढ़ आपकी इसमें क्या राया है वो आप जरूर बताइएगा तीसरा point यह है कि उन्होंने बुला जो higher section of society है यानि की caste system के जो higher section में है यानि पुजारी या उस तरीके के लोग वो ही इस practice को practice कर सकते हैं उन्होंने ये भी कहा चौथे point में कि कोई भी ऐसा इंसान जिसकी skills उस level पे नहीं चीज़ों को समझती है वो ये शास्तर नहीं सीखता आज में point में उन्होंने कहा कि जिसको dance, music और rituals की knowledge है सिर्फ उसी को ये शास्तर को सीखने की अनुमती मिलेगी और जो सबसे important चीज़ जो मेरे क्याल से हर एक artist को, हर एक dance teacher को समझने की तुरत है जहाँ पर उन्होंने ये कहा कि ये जो भी सीखा गया है, ये अपने अंदर रखा नहीं जा सकता है इसको आपको लोगों को बाटना ही पड़ेगा ये rule बहुत ही जादा important है फिरे point में आ जाते हैं जो भरतमुनी ने उनको बताया और वो ये था कि इस art को करने के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ पवित्र ग्राउंड में ही करना पड़ेगा यानि कि आप कहीं पर भी इसको उठके नहीं कर सकते हैं आपके को इस art को practice करने के लिए इस art को demonstrate करने के लिए पवित्र जगा की ही जरूरत है Now, एक ऐसा point जो actually मैं खुद भी follow करता हूँ और मुझे लगता है कि वो बहुत ज़ादा important है और जो आकरित इंडिया है उसका channel पूरा based ही इस चीज़ पे उन्होंने अपने last point में एक बात कही थी जो बात थी कि आप इस art को चाहे किसी भी तरीके से perform करें कहीं भी जाके perform करें बट entertainment के साथ इसमें education होना बहुत सादा must है और वो ही हम actually जरूर follow करते हैं अपने इस channel इसके साथ हम इस video के end में आ जाते हैं जहांपर हम entertainment level की videos बनाते हैं जहां education के साथ आपको entertainment भी मिल जाए हम सिर्फ और सिर्फ dance video contents या music video का content या फेटर का कोई ऐसा production video हम वो ही नहीं डालते हैं हम डालते हैं ऐसी चीज़ें जहां से इंडिया educate हो performing arts को लेकर और वो ही हमारा actual goal है अगर ये video आपको बहुत जादा पसंद आया है तो अपने maximum artist friends को जरूर भेज़ देना क्योंकि उनके लिए शायद ये value थोड़ा और भी create करेगा जिस तरीके से ये आपके लिए कर रहा है इस video को पहले से ही share करते रहने के लिए इस video को इतना जादा पसंद करने के लिए और अगर आप यहाँ तक टिक गए हो इस video में तो इस video को end तक देखने के लिए मैं बहुत जादा thankful हूँ आप सब के लिए इसके next part में और भी बहुत ही creative चीज़े हैं मैं आपको वापस से मिलूँगा तब तक के लिए मैं चलता हूँ क्योंकि मिरे को आपके लिए और जादा मेहनत करके different और informative content ले क्याना है signing off peace everyone take care